आज मैं आप लोगों के साथ में Tips और Tricks शेयर कर रही हूँ। मैंने एक बाउल में पानी लिया है, ये हल्का सा गर्म पानी है, उसमें हम वाइट विनेगर डाल देंगे और आधा चम्मच हम बेकिंग सोडा डाल देंगे और थोड़ा सा लिक्विड डिटर्जेंट डाल देंगे और सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद इससे आप अपने घर की टाइलें साफ़ कर सकते हैं, काउंटर साफ़ कर सकते हैं और फ्रिज साफ़ कर सकते हैं बिना किसी केमिकल के। एकदम आप चीज़ों को नीट एंड क्लीन कर सकते हैं। ये बिल्कुल इफ़ेक्टिव है। प्लीज़ एक बार इस ट्रिक को आप फॉलो करके देखिएगा अच्छे से। इसको लगाने के बाद में हम साफ़ कपड़े से इसको पोंछ देंगे और आपका फ्रिज एकदम चमचमाता हुआ आपको नज़र आएगा और बिल्कुल जर्म फ्री हो जाएगा। मेरी दूसरी टिप है, भिंडी की सब्ज़ी बनाते टाइम में वो चिपचिपी सी हो जाती है, तो इसमें अगर हम थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल देंगे और दो से तीन मिनट उसको कुक कर लेंगे तो ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी और बिल्कुल भी भिंडी आपस में चिपचिपी नहीं बनेगी। इसको ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा। तीसरी टिप है कि जब भी हम मैक्रोनी या पास्ता को बॉईल करते हैं तो वो आपस में चिपक जाता है। जब पानी अच्छे से बॉईल हो जाए तो उसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल डालकर आप पास्ता को बॉईल करिए। बॉईल करने के बाद अच्छे से जब वो बॉईल हो जाए तो जब आप उसको छानते हो, छानने के बाद में आप उसको ऊपर अगर ठंडा पानी डाल दोगे तो आपका पास्ता भी बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं बनेगा। एक बार आप इस टिप को ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा, आपका पास्ता कभी भी नहीं चिपकेगा। मेरी अगली टिप है चावलों को लेकर। जब भी हम चावल बनाते हैं तो वो बिल्कुल भी खिले खिले नहीं बनते हैं, तो एक बार आप इसको ट्राई कर कर देखिएगा। पती जब पानी अच्छे से पतीले में गर्म हो जाए उसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे, चावल डाल देंगे और चावलों को अच्छे से बॉईल करने के बाद में आप देखिएगा कि आपका एक एक चावल का दाना खिला खिला बनेगा। इसको ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा। मेरी पांचवी टिप है, जब भी हम हरी सब्जियों को बॉईल करते हैं तो उनका कलर ग्रीन मेंटेन नहीं रहता, तो आप जब भी आप सब्जियों को बॉईल करो सबसे पहले पानी को अच्छे से गर्म कर लो, उसके अंदर पालक या जो भी आप हरी सब्जी बॉईल कर रहे हो वो उसके अंदर डाल दो और इसके अंदर चुटकी भर बेकिंग सोडा डाल दो और थोड़ी सी चीनी डालने के बाद में आप इसको बॉईल करो और उसके बाद जब भी आप ये बॉईल हो जाए उसके बाद इसको आप ठंडे पानी में डाल दीजिए, आपके पालक का कलर बिल्कुल मेंटेन रहेगा। एक बार इस टिप को भी आप ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा, आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइए।